बिहार की सियासत एक बार फिर से गर्मा गई है। राज्य में लोकसभा चुनाव को लेकर बयानबाजियों का दौर शुरू है। एक तरफ जहां सभी पार्टियां अपने स्तर से लोकसभा चुनाव की तैयारी कर रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर पक्ष विपक्ष एक दूसरे पर हमलावर है। इसी कड़ी में सम्राट चौधरी ने भी इंडिया गठबंधन पर हमला किया। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचारी लोग एक हुए हैं, सुनिए उनका पूरा बयान।
की बार 400 पार क्या लग रहा है इस बार?
एकदम 400 पार है, क्योंकि विरोधी सब सोए हुए हैं, कोई जनता के काम के लिए तैयार नहीं बैठे हैं। सब लोग सिर्फ भ्रष्टाचारी एक हुए हैं, परिवार के लोग एक हुए हैं और भाजपा एक एक कार्यकर्ता के साथ पार्टी को खड़ा कर रही है।
बीते दिन राज्यसभा सांसद मनोज झा ने कहा था कि ईडी सीबीआई के कई ईमानदार अधिकारियों ने उन्हें सूचना दी है कि उनका गलत इस्तेमाल कर विपक्षी दलों के नेताओं को परेशान किया जा रहा है। वहीं इस मामले को लेकर भी सम्राट चौधरी ने बड़ा हमला किया। बीजेपी नेता ने कहा कि जिसने गलत किया वही ईडी सीबीआई से डरता है।
जो लोग देखिए, ईडी से डरता कौन है? जो गलत करने वाले लोग। अब बात समझिए, लालू प्रसाद जी जब सत्ता में थे, मुख्यमंत्री थे और देश में उनकी पार्टी की सरकार थी, तब से सीबीआई उनके ऊपर है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं? जब उनकी पार्टी, उनकी सरकार उनको जेल भेज दी, कांग्रेस पार्टी ने उनको पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया ऑर्डिनेंस फाड़ कर, तो बचता क्या है? और जिनके, जिन लोगों ने उनको जेल में रखा उन्हीं के साथ सरकार चला रहे हैं, जिन लोगों ने ऑर्डिनेंस फाड़ दिया उसी के साथ वो सरकार चला रहे हैं, तो फिर हमारे पास क्यों पूछने आ रहे हैं?
वहीं इस दौरान इंडिया गठबंधन में सीएम नीतीश कुमार को संयोजक बनाने की खबर को लेकर सम्राट चौधरी ने कहा कि हम तो कब से नीतीश कुमार का स्वागत करने के लिए बैठे थे कि वो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार कब होंगे।
अरे हम तो उनका स्वागत करने के लिए बैठे थे कि प्रधानमंत्री के उम्मीदवार कब होंगे। हम लोगों से ठग कर महागठबंधन के लोगों ने नीतीश बाबू को हम लोगों के यहाँ से ले गए थे सपना दिखाकर कि प्रधानमंत्री बनाएंगे, प्रधानमंत्री को उम्मीदवारों नहीं बना रहा है। यही तो हम लोग कह रहे हैं कि उम्मीदवार कब बनाओगे।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।